अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shama's kitchen. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। चलिए आज हम बनाते हैं baingan ki sabji. देखिए ये मैंने ताज़े ताज़े बैंगन परचेस किए हैं। अभी अभी बकरा ईद हुई है, सब लोग गोश्त खा के बोर हो चुके होंगे। तो चलिए अब baingan ki sabji बना के खाइए। बहुत ही चटपटी और बहुत ही जल्द बनने वाली सब्ज़ी है। चलिए अब देर न करते हुए बनाते हैं। ये मैंने ली है प्याज, टमाटर, हरा धनिया, लाल तीखी मिर्च, हल्दी, जीरा, गरम मसाला, धनिया पाउडर और नमक, और इसके अलावा तेल। बस इतना ही काफ़ी है। अब एक पतीले में थोड़ा सा पानी ले लीजिए। हम बैंगन को काट कर नमक वाले पानी में डालते हैं। इसमें नमक डालिए। बैंगन को काट कर नमक वाले पानी में डालना बहुत ज़रूरी है। अगर काट के आप बाहर रखेंगे तो ये काले पड़ जाएंगे। इसको नमक के पानी में पहले रखना होता है, फिर धुल के, साफ़ पानी से धुल के सब्ज़ी में डालना है। तो मैं पहले इसके कांटे निकाल लेती हूँ। ये ताज़े हैं तो कुछ ज़्यादा ही चुभते हैं। अब इसके हम लंबे लंबे पीस काट लेते हैं। आप चाहे तो चौकोन पीस भी काट लें या फिर पंजा भी काट लें। मैं इसके लंबे पीस करती हूँ। इस तरह से ऐसे पीस तैयार करके आप पानी में, नमक वाले पानी में डाल दीजिए तो बैंगन बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। इस तरह से मैं सारे पीस, सारे बैंगन काट लेती हूँ। देखिए कितना काला पानी निकला है। इसको जब यूज़ करेंगे तो दूसरे पानी से धो के यूज़ करेंगे। अब काट लेते हैं प्याज। इसको भी महीन एकदम बारीक काटना है, क्योंकि हम इसमें ना सेंगदाने का मिक्सर डाल रहे हैं ना नारियल डाल रहे हैं। इसका हम प्याज और टमाटर की ग्रेवी में ही इसको बनाएंगे। तो प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप कर लेना है इस तरह से। इस तरह से एकदम से बारीक प्याज को चॉप कर लीजिए। फिर टमाटर को भी इसी तरह से बारीक चॉप कर लेना, या फिर आप मिक्सर में दरदरा भी बारीक कर सकते हैं। मैं ऐसे ही काट के, आप देखते होंगे मेरे हर सब्ज़ी में टमाटो काट के यूज़ करती हूँ। इस तरह से धनिया भी, हरा धनिया भी काट लीजिए। देखिए सब मैंने तैयार कर लिया है। चलिए अब इसको हम तड़का देते हैं। ये मैंने कढ़ाई में डाल लिए दो चम्मच तेल। फ्रेंड्स, मैं मेरे हर रेसिपी के जितने भी ingredients यूज़ करती हूँ उसकी क्वांटिटी और ingredients के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया करूँगी।
वीडियोस
मैंने डाला जीरा, कड़ी पत्ता, अब डालती हूँ प्याज। अब प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लीजिए। अच्छे से इसको भूनते रहिए, लाल होने तक इसको भूनना है। फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं? अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। अब ये प्याज लाल हो चुकी है, बस इतना काफ़ी है। अब इसमें डालते हैं टमाटर। टमाटर को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं नरम होने तक। इस तरह से चमचे को थोड़ा सा कूटने से टमाटर नरम हो जाते हैं। देखिए कितना पानी छूटा है। ऐसे इसको नरम कर देना है। देखिए मैं ऐसे करके ही तेल में टमाटर को नरम करती हूँ, मैं पीस के नहीं डालती हूँ टमाटर। अब इसमें डालते हैं हल्दी, धनिया पाउडर, लाल तीखी मिर्च डाल के इसको थोड़ा सा भून लेते हैं। जब फ्रेंड्स हम इसको भूनते हैं तो ये नीचे से लगने लगता है, तो हम इसमें डालते हैं थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं, बैगन को ज़्यादा पानी नहीं लगेगा, बस मैं इतने ही पानी में बैगन को पका लूँगी। अब ये मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला। मैंने ये घर में बनाया हुआ मसाला डाला है, आप चाहें तो इसमें सांभर मसाला यूज़ कर सकते हैं। सांभर मसाला ऐसे नहीं है कि आप सांभर में यूज़ करो, आप हर सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें डाल के देखिए, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब ये अच्छे से नरम हो चुका है, इसमें डालते हैं बैंगन। ये मैंने धो के रखा है, देखिए काला बिल्कुल भी नहीं पड़ा बैंगन। इसको अब अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए बस इतनी ग्रेवी काफ़ी है, हमें तो सूखा सालन बनाना है। जब आप इसको थोड़ा पानी डाल के बनाना चाहो तो उसमें थोड़ा सा सेंगदाने का कूट या फिर नारियल पीस के डाल सकते हो। बस इसमें मैंने आधा धनिया अभी डाल दिया है फ्लेवर के लिए। इसको मैं अब ढक के धीमी आंच पर छोड़ दूंगी दस मिनट के लिए। दस मिनट तक ऐसे ही इसको ढके रहने दीजिए। फिर दस मिनट के बाद हम इसको खोल के देखते हैं। देखिए कितने अच्छे से इसका तेल भी छूटा है और ये बैंगन भी गल चुका है। बैंगन को बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, बस इतना ही इसको गलाना है। ये तैयार हो चुकी है अब सब्ज़ी।
बहुत जल्द पकती है। अब जो बाकी धनिया बचा था मैंने सिर्फ इसको ऊपर से डाल दिया है खुशबू के लिए। अब ये सर्व करने के लिए तैयार है। बहुत झटपट रेसिपी है और मसालेदार है और बहुत ही टेस्टी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। देखिए, आप चाहो तो बैगन के छोटे पीस भी काट सकते हैं। मुझे यही पसंद है इसी तरह काटा हुआ, और मेरी फैमिली को भी, इसलिए मैं इसे लंबा ही काटती हूँ। देखिए, चलिए आप इसे ट्राई करके अपने ज़बान का जायका चेंज कीजिए। तब तक के लिए मैं आपसे रुखसत लेती हूँ। अल्लाह हाफिज़।